एक बार एक गाओं में एक ब्रिद्ध पुरुष आया वह बच्चों को देख रहा था पक्लो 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 इधर आओ बच्चे मैं तुम्हें चॉकलेट दूँगा क्या आपके पास चॉकलेट है हाँ मेरे बच्चे मेरे पास एक अच्छी सी चॉकलेट है और मेरे पास एक गिन भी है तुम्हारे खेलने के लिए मुझे दे दो बॉल मुझे दे दो बॉल चाक्लेट मेरे घर पर रखी है तुम महाँ से ले लेना बॉल अभी ले लो ठीक है, बॉल अभी दे दो, चाकलेट हम बाद में ले लेंगे ठाइक्यों अंकल, अब हम तुम्हारे शाद घर पे चलते हैं हाँ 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 हाँ, अब मैं तुम्हें इस कमरे में बन कर दूँगा नहीं अंकल नहीं, ऐसा मत करना, मेरे ममी पापा मुझे बहुत मारेंगे लेकिन अब तुम यहाँ से नहीं जा सकते अब मैं जा रहा हूँ दूसरे बच्चों को लाने के लिए, तब तक तुम यहीं रहना शुनो भाई गोलू, बो सामने मोवाई रखा है, तुम उससे फोन करके ममी पापा को बुला लो हलो ममी, मुझे इस चगर पर इन लोगों ने बंद कर लिया है, आप जल्दी आओ और मुझे छड़वा लो हाँ हाँ चलते हैं अब घर चलके उस आदमी को पकड़ते हैं, जुसने तुम्हें यहां लाया था पुलिश वाले शार, उन लोगों को जरूर पकड़ना, क्योंकि नहीं तो वो दूसरे बच्चों को पकड़ लेंगे पुलिश वाले अंकल, बो रहा उसीने मुझे पकड़ा था ठीक है, उसे अभी पकड़ते हैं मुझे क्यों मार रहे हो, मुझे छोड़ दो ऐसे ही बच्चों तुम्हें हिम्मत से काम लेना है, क्योंकि मैं हर बार तुम्हें बचाने के लिए नहीं आ पाऊँगा बहुत सुन्दर बच्चे, ऐसे ही हिम्मत दिखाओ और अपना काम करो